साथियों, आधुनीक मेडिकल साइंस के इस दौर में, औरगन डोनेशन किसी को जीवन देने का एक बहुत बड़ा माध्यम बन चुका है. कहते हैं, जब एक व्यक्ति मुर्त्य के बाद अपना शरीर दान करता है, तो उससे 8-9 लोगों को एक नया जीवन मिलने की संभावना बनती हैं. संतोस की बात है कि आज देश में औरगन डोनेशन के प्रति जागरुकता भी बढ़ रही हैं. साल 2013 में हमारे देश में औरगन डोनेशन के 5,000 से भी कम कैसिस थे, लेकिन 2022 में ये संख्या बढ़कर 15,000 से ज़्यादा हो गई है. आज मन की बात मैं हमारे साथ एक प्यारी सी बिटिया, एक सुन्दर गुडिया के पीता, और उनकी माता जी हमारे साथ जुडने जा रहे हैं. पिता जी का नाम है सुख्वीर सिह संदू जी और माता जी का नाम है सुप्रित कौर जी. ये परिवार पंजाब के अमरुसर में रहते हैं. बहुत मन्नोतों के बाद उन्हें एक बहुत सुन्दर गुडिया बिटिया हुई थी. घर के लोगों ने बहुत प्यार से उसका नाम रखा था अबाबत कौर. अबाबत का अर्थ दूसरे की सेवा से जुड़ा है, दूसरों का कष्ट दूर करने से जुड़ा है. अबाबत जब सिर्फ 49 दिन की थी, तभी वो ये दुनिया छोड़कर चली गई. लेकिन सुखवीर सी सिंदु जी और उनकी पत्नी सुपरित कौर जी ने और उनकी परिवार ने बहुत ही प्रिनादाई फैसला लिया. ये फैसला था, 49 दिन की उमर वाली बेटी के अंगदान का, और गन डोनेशन का. हमारे साथ इस समय फोन लाइन पर सुखवीर जी और उनकी स्त्रेम्यती जी मौजूद है. आईए, उनसे बात करते हैं. सुखवीर जी नमस्ते. नमस्ते मानिय प्रदानमंत्री जी, सच्छेकाल. सच्छेकाल जी, सच्छेकाल जी. सुखवीर जी, मैं आज मन की बात के सबंद में सोच रहा था, तो मुझे लगा कि अबाबत की बात इतनी प्रेरक है, वो आपी के मुन से सुनूं. क्योंकि घर में बेटी का जन्म जब होता है, तो अनेक सपने, अनेक खुश्यां लेकर आता है. लेकिन बेटी इतनी जल्दी चली जाए, वो कस्ठ कितना भेंकर होगा, उसका भी मैं अन्दाज लगा सकता हूँ. जिस प्रकार से आपने फैसला लिया, तो मैं सारी बात जानना चाहता हूँ जी. सर बगवान ने बहुत अश्या बच्चा दिया था हमें, बहुत प्यारी गुडिया हमारे गर में आई थी. उसके पैदा होते ही हमें पता चला कि उसके दिबाग में एक ऐसा नाडियों का गुशा बना हुआ है, जिसकी वज़ए से उसके दिल का आकार बड़ा हो रहा है. बंद हो गया, तो हम जल्दी से उसको हॉस्पिटर लेके गए, वहां डॉक्टर ने उसको रिवाइव तो कर दिया, लेकिन समझने में टाइन लगा कि इसको क्या दिकत आई, इतनी बड़ी दिकत के शोटा सा बच्चा और अचानक दिल का दौरा पढ़ गया, तो हम उसको ये पीजी आई चंडीगर ले गए, वहां बड़ी बहादरी से उस बच्चे ने इलाज के लिए सगर्श किया, लेकिन बिमारी ऐसी थी कि उसका इलाज इतनी शोटी उमर में संबब नहीं था, डॉक्टरों ने बहुत कोशिश की कि उसको रिवाइव करवाया जाए, अगर शेमी नेक के आसपास पच्चा चला जाए, तो उसका आपरेशन करने की सोची जा सकती थी, लेकिन बड़वान को कुछ और मंजूर था, उन्होंने केवल 39 डेज की जब हुई, तो डॉक्टर्स ने का कि इसको दोबारा दिल का तौरा पड़ा है, अब उमीद बहुत काम र रही थी, तो हमें लगा कि इस बच्चे का यहां आरे का कोई मकसद है, तो उन्होंने जब बिल्कुली जवाब दे दिया, तो हम दोनों ने डिसाइड किया, कि कि उन्हों हम इस बच्चे के और्गन डोनेट कर दें, शायद किसी और की जिंदगी में उजाला आ जाए, पिर उन्हें पीजाई के जो अड्मिस्टरिश्टिफ ब्लॉक है, उन्होंने संपर्क किया और उन्होंने हमें गाइड किया, कि इतने शोटे बच्चे के केवल किद्नी जी दी जा सकती है, पर मातला ने हिमत दी, गुर्णानक साब का फलसफा है, इसी सोच से हमने डिसीजन ले गरब की बात है कि आप हमसे बाग कर रहे हैं, आपने इतना बड़ा काम किया है, और मैं मानता हूँ देश ये सारी बाते जब सुनेगा, तो बहुत लोग किसी की जिन्दीगी बचाने के लिए आगे आएंगे, अबाबत का ये योगदान है, ये बहुत बड़ा है जी, पर तो कुछ हो ही नहीं सकता जी, बिल्कुल सर, बिल्कुल, सुकबिर जी, जब आप अस्पताल में होंगे, और ये इला देने वाला समाचार जब डॉक्टर ने आपको दिया, उसके बाद भी आपने स्वस्त मन से, आपने और आपके स्रीमती जी ने, इतना बड़ा निनने कि क्या ये उस पल को मैं सुनना चाहता हूं जी, तर एक्चली हमारे एक फैमिली फ्रेंट है, प्रिया जी, उन्होंने अपने और अर्गन दोनेट किये थे, उनसे भी हमें प्रेना मिली, तो उस समय तो हमें लगा, शरीर जो है, पंच तक तक हमें विलीन हो जाएगा, जो और गर्व मुसूस हुआ जब डॉक्टर्स ने ये बताया हमें कि आपकी बेटी इंडिया की यंगेस डोनर बनी है, जिसके और गर्व से उचा हो गया है, जो नाम हम अपने पेरिंट्स का इस समर तक नहीं कर पाए, एक शोटा सा बच्चा आके इतने दिनों में हमारा नाम पूचा कर गया, और इससे और बड़ी बात है कि आज आपसे बात हो रही है इस विशे पे, हम प्राउख फिल कर रहे हैं। की सराना करता हूँ। Thank you sir.